Hello everyone, welcome to nitusri is online. तो कुछ सब्जियां मैंने कट करके रखी हैं, जिससे देखिए प्याज है, शिमला मिर्च है, गाजर है, टमाटर है और साथ में कुछ पनीर है। आज इन्हीं की सहायता से बहुत ही स्वादिष्ट हम लोग नाश्ता बनाएंगे जो बच्चे बहुत ही पसंद से खाएंगे। और इसमें एक ट्विस्ट है, तो वो ट्विस्ट है ये बची हुई रोटियां। बच्चे नहीं पसंद करते हैं खाना इन्हें, तो आज इन्हीं को एक अच्छा सा रूप देते हैं ताकि बच्चे मांग मांग कर खाएंगे। तो चलिए, बटर ऑलरेडी गर्म हो चुका है, इसमें हम लोग प्याज डाल देते हैं। प्याज के साथ इसमें जाएगा गाजर, क्योंकि प्याज और गाजर को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए दोनों को मैंने एक साथ ही डाल दिया है। और इनको थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए सॉफ्ट हो गया है, ये लगभग पक गया है। अब इसमें बाकी की बची हुई सब्जियां जैसे शिमला मिर्च, टमाटर और साथ ही साथ इसमें हम लोग ऐड करेंगे पनीर। अगर आपके पास मशरूम है तो वो भी आप ऐड कर सकते हो बॉईल करके। अब इनको अच्छे से हम लोग सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। ज़्यादा फ्राई करने की इनको ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे घरों में ये सब्जियां कच्ची भी खाई जाती हैं, तो बस नॉर्मली फ्राई करना है बस। तो ये लगभग सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें टेस्ट के अनुसार नमक हम लोग ऐड करेंगे और साथ में थोड़ा सा गुलकी पाउडर और थोड़ा सा किचन किंग। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा स्पाइसी और मसाला इसमें हम लोग ऐड नहीं करेंगे, तो ये ऐसे ही अच्छा लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग बनाना। बच्चों का ऑल टाइम फेवरेट ये है मोजरेला चीज़ और अमूल चीज़, साथ में कुछ टोमेटो सॉस और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो हमें एक रोटी ले लेना है प्लेन और उस पर डालना है दो से तीन बड़े चम्मच टोमेटो केचप। ये भी बच्चों को काफ़ी पसंद आता है। आप चाहे तो इस पर पिज़्ज़ा सॉस भी ऐड कर सकते हो, लेकिन वो थोड़ा स्पाइसी हो जाएगा, इसलिए मैंने केचप ही लिया है। अब इसके ऊपर जो हमने वेजिटेबल्स तैयार करा था उसे ऐड कर देना है। दो से तीन चम्मच हमें लेना है वेजिटेबल्स। आप चाहे तो ये इस तरह से भी हम लोग पिज़्ज़ा रोटी बना सकते हैं, खुला पूरा एकदम, लेकिन मैं थोड़ा सा अलग करके बना रही हूँ ताकि बच्चों को पकड़ने में आसानी हो और वो खा सके और सब्जियां बाहर निकाल ना सके। ऐसे खुला होने से वो सब्जियां आसानी से बाहर निकाल के फेंक देते हैं। तो इस तरह से इसके ऊपर हम लोग अमूल चीज़ स्प्रेड कर देंगे और साथ ही साथ मोज़रेला चीज़ भी ऐड कर देंगे।
बच्चों को पसंद है इसलिए चीज़ का क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। साथ में चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो भी हम लोग इस पर ऐड कर देंगे ताकि वो पिज़्ज़ा का अच्छा सा फ्लेवर आ सके। अब इसको हम लोग टर्न करके पैक कर देंगे।
यहाँ अलग अलग
तो तवा ऑलरेडी गर्म हो चुका है, बटर मेल्ट हो गया है। तो चलिए हम लोग रोटी को इस पर रख देते हैं और ध्यान रखेंगे कि फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है। और फर्स्ट टाइम था तो थोड़ा सा फ्लेम इस पर तेज़ हो गया था, लेकिन आगे ध्यान रखना है कि फ्लेम हमारा जो है वो स्लो ही रखना है और रोटी को ढक के भी पकाना है हमें, ताकि इसके अंदर जो हमारा चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो सके।
और किसी के ऊपर को हम क्या
एक तवा पे हम लोग इस तरह से दो रोटियां ऐड कर सकते हैं आसानी से। इसको ढक के ऐसे ही स्लो फ्लेम पे बनाएंगे ताकि अच्छे से चीज़ मेल्ट हो जाए। इस तरह से रोटी बनाने का एक फ़ायदा है कि बच्चे ना इसमें से सब्जियां निकाल के फेंक नहीं पाते हैं और गरम-गरम आप जब इसे खाओगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमारा ये पिज़्ज़ा रोटी हो गया है रेडी। I think आपको ये पसंद आया होगा। मेरे घर में तो बच्चे बड़े बहुत पसंद किए, वो और डिमांड कर रहे थे। रोटियों को स्लो फ्लेम पे बनाने से ये होता है कि बाहर से कलर बहुत ही अच्छा आता है और क्रंची हो जाता है और अंदर से इनका क्रीम भी काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो जाता है। देखिए तोड़ के दिखा दे रहे हैं कैसा बना है। तो ये देखिए बाहर से बिल्कुल क्रंची, अंदर से जूसी है, क्रीमी है, बच्चे बहुत पसंद करेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ हमारे वीडियो को like and share कीजिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।